सबसे बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है, जिनके घरों में Ac है, समरसेबल है, solar inverter है या नॉर्मल inverter है, जो कुछ भी हैवी अप्लायंस है, आप लोग के पास एक ऐसा डिवाइस मार्केट में अवेलेबल है जिसके बारे में अभी तक आप लोग जानते नहीं थे। वो डिवाइस है digital timer switch, जिसकी मदद से आप अपने घर का सारा लोड, ध्यान से सुनिए, घर का सारा लोड टाइमर स्विच पे ऑन करके चला सकते हैं। जैसे कि समरसेबल को हम सेट कर दिए कि शाम को दस बजे से लेके रात को दस बजे से लेके दस बज के पंद्रह मिनट तक चले, तो पंद्रह मिनट तक ही चलेगा, ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। अब जैसे मेरा inverter है, inverter में मैं वो timer का स्विच लगा दूंगा, सेट कर दूंगा कि सिर्फ और सिर्फ ग्रिड बाईपास हो घर का लाइन, और inverter के अंदर जो ग्रिड का लाइन है सिर्फ चार घंटे जाए चाहे दस घंटे जाए, मैं सेट कर सकता हूँ, फिर ऑफ हो जाए। जैसे कि दिन में solar पैनल पे घर का लोड चलता है तो inverter जो मेरा है उसको मैं सेट कर दूँगा कि सुबह होते छः बजे ग्रिड से कट ऑफ हो जाए inverter, तो inverter के अंदर ग्रिड से लाइन नहीं जाएगा, वो ऑटोमेटिकली स्विच timer सेट कर देने पे काम करेगा। तो आज का इन वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, हर चीज़ मैं उस डिवाइस के बारे में बताने वाला हूँ और वो डिवाइस कैसे ऑपरेट होगा ये भी बताऊँगा।
तो digital timer switch, तो मैं आपको आज पूरा वीडियो डिटेल्स में बताने वाला हूँ इसके बारे में, ये कैसे आपके inverter को बिजली बिल कम लाएगा। तो ध्यान से देखिए, आपको Ac को भी चलाएगा, ये टाइम पे टाइम सेट हो जाएगा, चार घंटे पाँच घंटे। तो सबसे पहले ये देखिए, ये देखिए आपको मैनुअल मिलता है एक ठो, इसके अंदर जो जो प्रोडक्ट्स आते हैं सारे कंपनी जो बनाती है सारे प्रोडक्ट्स, कई सारी चीज़ें बना के देती है। तो इसमें बहुत सारा चीज़ दिया हुआ है, बहुत ही तगड़ा है ये। ये आपके inverter को ऑटोमेटिकली ऑफ और ऑन कर देगा। तो आप चाहते हैं कि सुबह होते आपका ग्रिड से inverter में लाइन ना जाए तो आप इसको ऑन कर दें। ये क्या करेगा कि ऑटोमेटिकली ग्रिड के लाइट को ऑफ कर देगा, solar के अंदर पहुंचेगा ही नहीं ग्रिड का लाइट। ये digital timer switch full automatic होता है।
बस आपको इसमें अलग अलग टाइम सेट करना है, बाकी ये खुद ब खुद ऑटोमेटिकली काम करेगा।
प्रोग्रामिंग इसमें रहता है, ऑटोमेटिक काम करता है। वायरिंग की बात करें, नीचे तीन वायर नीचे हैं, दो वायर ऊपर हैं, ध्यान से देखिए। और ये इसमें 220 वोल्ट का ऊपर है, 220 वोल्ट का ऊपर से तो वायर इसमें जाएंगे ग्रिड वाले चाहे जो, और ये आउटपुट नीचे से आएंगे। बेसिकली आउटपुट लेने के लिए अलग से यहाँ पे वायरिंग का कनेक्शन करना पड़ेगा। इसकी वायरिंग मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ अभी। जस्ट यहाँ पे तीन वायर हैं, देखिए ध्यान से, दो वायर टच रहते हैं, ये नीचे के दो वायर परमानेंटली अटैच रहते हैं। ये देखिए यहाँ पे इसके डायग्राम देखिए, लाइन और न्यूट्रल ऊपर के साइड में है, वन टू, ध्यान से देखिए न्यूट्रल और फेस की, और नीचे five four three N O, five N O और एन सी, एन सी वाली जो साइड है ये परमानेंटली ऑन रहने वाली है। फोर और थ्री लाइन जो है परमानेंटली आपस में टच रहने वाले हैं, फोर और थ्री। एन ओ, ये जो है एन ओ, ये timer पे वर्क करेगा। अब ध्यान से देखिए, ये अभी टाइम चल रहा है चार घंटे तीन मिनट पे। अब इसको हम लोग रीसेट करेंगे सबसे पहले, तो पिन लेके चाहे कोई भी इसको इसको रीसेट में चले जाएंगे, सब कुछ जीरो जीरो इसमें हो जाएगा। इस तरह से रीसेट करने के बाद इसकी ये जो टाइमिंग है ऑन हो जाएगा, timer आपका ऑन हो जाएगा। एम का होता है मिनट, एच का मतलब होता है आवर्स, डी का मतलब डे, और ये सेटिंग का, और ये मैनुअली सिस्टम होता है, और यहाँ पे सी आर, और ये timer है। सबसे पहले एक, एक हम लोग एग्जांपल के लिए इनपुट देने के लिए ये हम ले ले रहे हैं एम सी बी। तो हम न्यूट्रल फेस की लाइनिंग इसमें दे दिए हैं। ये देखिए, ये फेस और ये न्यूट्रल, दो लाइन इसमें हम लोगों ने दे दिया है। अब हम लोग इसमें न्यूट्रल फेज, इसमें न्यूट्रल फेस पास कर दिए हैं इसको। ये एग्जाम्पल के लिए मैं दिया हूँ। अब इस timer के अंदर कनेक्ट करना है। तो ये देखिए ऊपर वाले का जो साइड देख रहा है ना, इन दोनों के अंदर ध्यान से देखिए कैसे न्यूट्रल और फेस को देना है। देख लीजिए आप, जो सबसे लास्ट कॉर्नर है उसमें फेज़ होगा, बीच वाले में न्यूट्रल ऊपर के। अब यहाँ से ये भी एग्जांपल के लिए एलईडी लाइट जलाने के लिए आउटपुट लेना चाहेंगे तो हमने एक एमसीबी भी एक लगा दिया है दिखाने के लिए। आपकी ज़रूरत नहीं एमसीबी लगाने की, आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। अब इस timer की और किस तरह से ये timer को कनेक्शन को हम लोग बल्ब के अंदर भेजेंगे, अब ध्यान से देखें। बल्ब को समझ लीजिए कि आपका Ac है चाहे inverter, आप ऐसे सोचिए। तो हम न्यूट्रल कहाँ से लेंगे? सबसे पहले जो न्यूट्रल के लिए आइसोलेटर के अंदर देखिए ध्यान से न्यूट्रल को लगा दिए। ये जो न्यूट्रल का वायर है, जो आपका बल्ब inverter Ac जो भी है, ये न्यूट्रल सीधे बाईपास कनेक्शन होने वाला है, क्योंकि inverter का वायर आप देखे होंगे एक सिंगल होता है, तो इसको डायरेक्ट बाईपास कर दीजिए। न्यूट्रल का वायर सीधे बाईपास हो गया और एक न्यूट्रल का वायर इसमें जाएगा आपका है digitaltimer में, न्यूट्रल बाईपास हो गया। फेस कनेक्शन कहाँ से लेना है ध्यान से देखिए, ये देखिए न्यूट्रल और फेस इसमें दिया गया है। अब ये डायरेक्टली यहाँ से अं-, अंदर से आउटपुट हो रहा है, आपको ऐसा लग रहा होगा, लेकिन ये नहीं, यहाँ पे कोई भी न्यूट्रल देखने को, न्यूट्रल फेस देखने को नहीं मिलता, ये बिल्कुल जीरो लाइन है। ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हम फेस कनेक्शन करेंगे और यहाँ पर आउटपुट लेंगे। आपको इसके अंदर फेस देने के लिए ये जो सेंट्रल वाला हिस्सा दिख रहा है ना, इसके अंदर हम क्या करेंगे, फेस कनेक्शन देंगे। अब हम फेस के साइड से लेंगे, ये देखिए इंसुलेटर से फेस हम ले लिए। अब हम लोग जो फेज़ वाला ही चाहिए ये सेंटर में दिए हैं, ध्यान से देखिए। अब ये सेंटर से फेस चला गया है ग्रिड का जो कनेक्शन, और ये जो इस आप देखिए ध्यान से, ये जो हिस्सा देख रहे हैं आप, ये अब ये फेज़ लाइन होके यहाँ से कम्प्लीटली परमानेंटली चालू रहने वाली है।
हमें बल्ब का कनेक्शन कहाँ पर करना है? सबसे पहले क्या करना है कि बल्ब के अंदर एमसीबी आइसोलेटर एमसीबी से जो लाइट आ रही है, ये कहाँ पर कनेक्शन होगा? सीधा इस वाले हिस्से में कनेक्शन होगा। ध्यान से देखिए। अब ये वायरिंग जो है बिल्कुल फाइनल हो चुकी है। पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि किस तरह से वायरिंग आ रही है, जा रही है। तो ध्यान से देखिए। देखिए फेस कनेक्शन जो वहाँ से जनरेट हो रहा है, जो एमसीबी से, वो सीधा निकल के आ रहा है, आगे आ रहा है और वो सीधे Digital timer क्लॉक में चला जा रहा है। सबसे लास्ट वाले कॉर्नर में चला जा रहा है फेस, timer के अंदर चला गया और हमें एक और फेस देखने को मिल रहा है जो सीधा अंदर आके सेंटर में जा रहा है। ये स्विचिंग के लिए होता है। यहाँ से जो स्विचिंग होगी, यहाँ से ही होगी जो स्विचिंग होगी बेसिकली। यहाँ से स्विचिंग होने के बाद यहाँ से सीधी जो वायर है वो एमसीबी का ही है, इंसुलेटर के अंदर जो बल्ब के अंदर गया, चाहे inverter के अंदर गया, चाहे ac के अंदर गया। अब न्यूट्रल कैसे गया देखिए, ये जो न्यूट्रल का हिस्सा गया, ये इसके अंदर गया और ये इससे बाईपास हो गया सीधे। आइसोलेटर में भी जा रहा है और ये timer में भी जा रहा है, ऑपरेटिंग करने के लिए, timer को स्टार्ट करने के लिए भी जा रहा है। यानी कि ये जो दो वायर ऊपर देख रहे हैं, कोई इस पे ऊपर कोई भी लोड नहीं हो रहा है। यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर क्या है कि सिर्फ मीटर चालू करने के लिए यहाँ पर सिर्फ लोड दिया गया है। अब यहाँ से हम आइसोलेटर को ऑन कर दिए, हम देखिए दोनों एमसीबी ऑन कर देंगे, मीटर के अंदर लाइन पहुँच गई, एक तो चालू कर दिए, बल्ब वाला भी हम एमसीबी ऑन कर दिए। अब ध्यान से देखिए क्या होने वाला है। बेसिकली अभी ये बल्ब चालू नहीं हुआ है, क्यों? क्योंकि हमने अभी तक कोई भी टाइमिंग टाइमिंग सेटअप अभी हमने नहीं किया। अब इसमें टाइम सेटअप करना हम मैं बताता हूँ। सबसे पहले हम लोग रीसेट मारेंगे, रीसेट मार दिए, रीसेट हो गया है। अब आपको टाइमिंग सेटअप करना सिखाता हूँ। ये मंथ मिनट हो गया, ये आवर हो गया, ये डे हो गया। अब हम लोग को देखिए ज़ीरो ज़ीरो चल रहा है, ट्वेंटी फोर आवर फॉर्मेट पे काम करता है ये ट्वेंटी फोर। सेटिंग करने के लिए पी प्रेस करना है। ये देखिए ऑन साइड लिख दिया तो पहला मोड ऑन देख लिए, अब यहाँ पे ऑन लिख दिया है। अब मिनट में सेट करने वाला हूँ मैं, मिनट में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पे मैं चार मिनट पे सेट कर देता हूँ, ध्यान से देखिएगा। ए वन टू थ्री फोर, चार मिनट पे मैंने सेट कर दिया, देखते रहिए। और यहाँ पर डे अलग अलग सब इसमें ले, ये देखिए मंडे, अब फिर एक बार प्रेस करेंगे ट्यूसडे, फिर प्रेस किए Wednesday, Thursday, day, Friday, Saturday, Sunday, पूरे ऑप्शन अलग अलग दिन का भी हो सकता है, आप जैसा चाहें। फिर से प्रेस करेंगे हफ्ते में तीन दिन, यहाँ पे एक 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 दिन गैप करके फिर से एक बार इसको प्रेस करेंगे तो उस दिन से इधर इधर गैप, एक दिन बंद बंद, एक दिन चालू, एक दिन बंद, एक दिन चालू कर सकते हैं। यहाँ पे लास्ट के दो दिन भी चालू कर सकते हैं। फिर से डे को दबाएंगे तो यहाँ पे स्टार्टिंग के तीन दिन हफ्ते के चालू कर सकते हैं, फिर दबाएंगे फिर लास्ट के तीन दिन, फिर इसको प्रेस करेंगे। इसी तरह से पूरे हफ्ते का आ गया। अब ये पूरे हफ्ते हम timer इसको सेट कर देंगे।
अब ये ऑन साइड कर दिया, कब कनेक्शन ऑन होगा? चार मिनट पे हम लोगों ने ऑन कर दिया है, रात को बारह बज के चार मिनट पे ऑन कर दिया है। अब ऑफ साइड एक बार और प्रेस किए, ऑफ साइड आ गया। अब हमको, हम लोग इसको करते हैं छः मिनट पे ऑफ साइड सेट कर देते हैं। और आज, आज मान लीजिए हम लोग फुल डे हमने सेट कर दिया कि चार मिनट पे मीटर ऑन होगा और बारह बज के चार मिनट पे ऑन होगा और बारह बज के छः मिनट पे लाइट ऑफ चाहिए, हमने सेट कर दिया। अभी अब टाइमिंग को ऑन कर देंगे। अभी देखिए यहाँ पे बारह बज के ये हो रहा है, रात को बारह बज के दो मिनट मान के चलिए हो रहा है। अब हम थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड स्पीड बढ़ा बढ़ा के आपको दिखा रहे हैं। ये चार मिनट पे मैंने सेट किया था, बारह बज के चार मिनट पर ऑटोमेटिकली ये देखिए बल्ब जल जाएगा, यानी कि ऑटोमेटिकली आपका Ac ऑन हो जाएगा, आपका inverter के अंदर लाइन पहुंच जाएगा, आपका समरसेबल ऑन हो जाएगा, जो भी आप इस पर सेट करना चाहते हैं दो हज़ार वाट तक। ये देखिए आप लोग, ये ऑटोमेटिकली लाइट चालू हो चुका है जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए कितने मिनट पे बंद होगा, तो मैंने यहाँ पे छः मिनट का सेटअप किया था, तो छः मिनट के अंदर बंद होता है, होगा कि नहीं होगा ये आप लोग के आँखों के सामने है। अब ये चार मिनट पे चालू हो चुका है, देखते रहिए। अब ये छः मिनट पे बंद हो रहा है कि नहीं, ये आपका छः मिनट पे ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। इसमें आपका inverter कहिए या Ac कहिए, चाहे आपका समरसेबल कहिए, जो भी आप अलग-अलग टाइमिंग सेट कर सकते हैं। ये देखिए, आप ध्यान से देखिएगा, ये देखिए बंद हो गया। तो ये है, आप देख सकते हैं ये ऑटोमेटिकली ऑन ऑफ और ऑन कर रहा है। ये सब कुछ अपना सेटिंग खुद से कर रहा है, बस इसको एक बार सेट कर देना है। अब ये कब चलेगा, अब देखिए, पहले देखिए हमने चार मिनट को ऑन टाइम पे सेट किया था देखिए, और छः मिनट ऑफ टाइम सेट किया था, फुल डे हमने किया था, हफ्तों का सातों दिन सेट किया था। अब ये पूरे हफ्ते तक आज चल गया, अब अगले दिन भी ये चलेगा और इसी समय चलेगा, चार मिनट से छः मिनट तक चलेगा। अगले दिन चीज़ यही रिपीट होते रहेगी, यानी कि लगातार तीन सौ पैंसठ दिन तक ये रिपीट होते रहेगा। और इस बटन को प्रेस करते हैं रीसेट, फिर से शुरू करना पड़ेगा रीसेट दबाकर, अगर आप रीसेट दबाना चाहते हैं। आप मोटर वगैरह सब कुछ सेट कर सकते हैं, inverter. ये देखिए ध्यान से। और इसमें आप चाहें तो आप मैनुअल अगर चलाना है, अभी तो ये ऑटो मोड पे है, ये मैनुअल वाले को जैसे प्रेस कर देंगे, इसको जैसे प्रेस कर देंगे ऑफ लिख दिया। अब इसको फिर से एक बार ऑन कर देंगे तो ऑटो साइड हो जाएगा, एक बार फिर एक बार और प्रेस करेंगे तो ऑन हो जाएगा। अभी ऑन हो गया। तो मैनुअल वाले बटन को दबा के ऑफ ऑन और ऑटो कर सकते हैं। इस पे 2000 वाट तक का आप लोड दे सकते हैं, यानी कि चार बैटरी वाला inverter इजीली काम करेगा ये। आप इस पे समरसेबल चला सकते हैं, 2000 वाट तक का लोड ले लेगा। इसमें अलग-अलग एम्पियर के आते हैं। और एक चीज़ और सुनिए, इसमें ना घर की लाइट अगर चली जाती है तो भी ये वर्क करेगा, क्योंकि इसके अंदर इनबिल्ट बैटरी है। तो इसको लाइट को देखिए बिल्कुल ऑफ कर दिया है मैंने, देखिए एमसीबी गिरा कर यहाँ पे फिर भी टाइमिंग यहाँ पे चालू रह रहा है।
बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है ये, आपका बिजली बिल इससे कम आने वाला है। मार्केट में देखिए ये आपको 500-600 रुपये से मिल जाएंगे, ऑनलाइन भी मिल जाएंगे, लेकिन मैं आपको सबसे बेस्ट आपको बताने वाला हूँ इसमें, जिस पे कि एक साल का वारंटी मिलेगा और एक्सटेंडेड वारंटी करके आप इसका दो साल का ले लेंगे। तो आपके inverter के लिए बहुत ही वरदान साबित होने वाला ये। आप inverter पे अलग-अलग टाइमिंग सेट कर सकते हैं और 24 आवर आप इसमें इलेक्ट्रिसिटी से कनेक्ट कर सकते हैं। इसमें कोई ख़राबी नहीं आने वाले नहीं है, इसमें कोई ख़राबी नहीं।
अमेज़ॉन पे आप सर्च करेंगे टाइमर स्विच तो ये खुल के आ जाएगा। ये देखिए एम एस सी स्मार्ट का है। तो इसको मैंने लिस्ट में इसलिए शामिल किया है क्योंकि इसमें क्या है कि टेन डे का रिफंडेबल है। अगर आपको आइटम सही नहीं लगा तो आप टेन डे के अंदर रिफंड ले सकते हैं अपना सारा। और इसमें फ़ीचर्स काफ़ी ज़्यादा दिए हुए हैं। सबसे बड़ा चीज़ क्या है कि इस पर वन ईयर का एक्सटेंडेड वारंटी है। एम एस सी स्मार्ट क्या क्या है कि सर्विस अच्छा मिलता है, प्रोडक्ट सही रहता है, इसलिए मैंने इसको लिया है। हालांकि मार्केट में ये पाँच छः सौ रुपये का भी मिल जाएगा। आपको जो उचित लगे आप वो लें। और कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरा हौसला और बुलंद हो और ताकि मैं और अच्छे अच्छे वीडियो आप लोगों के लिए बना सकूँ जो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव हो। तो जो लोग भी Ac लगाए हैं, समरसेबल लगाए हैं, inverter लगाए हैं, उनके लिए स्विच बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है। जय हिंद।